हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और आने वाला टाइम भी आप सबके लिए बहुत अच्छा होगा। अभी कुछ दिनों से मैं टूर नहीं कर पा रहा था क्योंकि कुछ पर्सनल रीजंस थे जिसकी वजह से मैं अभी भी नहीं जा पा रहा हूँ। लेकिन मुझे लगा कि कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन मेरे पास अवेलेबल है जो अपने व्यूवर्स के साथ शेयर कर सकता हूँ, और वो है Royal Enfield की app के बारे में। ये application आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे बेनिफिट है, इसमें आप रजिस्टर कैसे कर सकते हैं, इसके क्या क्या फीचर्स है उसके बारे में हम देखेंगे। तो without wasting a time start करते हैं।
जैसा मैंने आपको बोला था, Royal Enfield की app अवेलेबल है प्ले स्टोर में, तो आप प्ले स्टोर पे जा कर के इसको डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी सिंपल और अच्छा सा इंटरफेस है इस application का, मैंने इंस्टॉल कर रखी है। इस तरह से आप application अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने इंस्टॉल कर लिया है और इसकी रेटिंग भी कुछ बहुत अच्छी भी नहीं है, लेकिन मुझे थोड़ा अट्रैक्टिव लगा। मुझे लगा कि मुझे ये शेयर करना चाहिए अपने व्यूवर्स के साथ। तो ये इस तरह से इसका लुक है, रेड कलर का बैकग्राउंड है। आपके इंस्टॉल करने के बाद जब आप इस app को ओपन करेंगे तो Royal Enfield की app रेड कलर बैकग्राउंड के साथ ओपन होगी और फर्स्ट स्क्रीन में आपको ये इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आप साइन अप कर सकते हैं। साइन अप के लिए आपने जो रजिस्टर नंबर आपने वहाँ पे लिखा रखा है वो रजिस्टर नंबर से आप इसमें साइन अप कीजिए। अपने नाम, डिटेल और मोबाइल नंबर वगैरह सारी इन्फॉर्मेशन दे करके, पासवर्ड दे करके आप इसमें अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। आप किसी और नंबर से भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन उसमें फिर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी। प्रॉब्लम ये होगी अगर उनके पास रिकॉर्ड्स में जो नंबर होगा, अगर आप उससे लॉगिन नहीं करेंगे तो आपका डेटा सिंक नहीं होगा उनके रिकॉर्ड्स के अकॉर्डिंग एंड आपको इन्फॉर्मेशन इनकम्प्लीट मिलेगी। तो चलिए लॉगिन करते हैं। मैंने अपना लॉगिन कर रखा है। ये app इस तरह से मुझे अपने बाइक की इन्फॉर्मेशन देगी। मेरी बाइक है रेडिश ग्रे, जो मैंने 15 अक्टूबर को परचेज़ की थी। इस app में आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। फर्स्ट हम लोग बात करते हैं कम्युनिटी के बारे में, जिसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी न्यू और लॉन्चेस के बारे में, Royal Enfield के और कौन से कौन से इवेंट्स हैं उनके बारे में, अगर कोई वो राइड अरेंज करने जा रहे हैं तो उसके बारे में। आप भी अपनी राइड क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट करने के बाद आपको, सॉरी, अभी because of COVID situation rides are not available, so आप देख सकते हैं thank you for your interest in creating a ride, like you all itching and get out to ride. So ऐसा अभी राइड्स अवेलेबल नहीं है, ऑफिशियली अनाउंस नहीं हुआ है, लेकिन आप यहाँ पे बाइक्स की इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। जो भी जितने भी Royal Enfield के नए मॉडल्स अवेलेबल हैं उन सब की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ मिल जाएगी। और जनरली जो आप इन्फॉर्मेशन देख रहे हैं ये पूरी Royal Enfield classic 350 के बारे में दिखा रहा है, क्योंकि मैंने Royal Enfield 350 परचेज की है और मेरा नंबर उस बाइक के चेसी नंबर के साथ रजिस्टर्ड है, इसलिए मुझे ये सारे Royal Enfield 350 के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है। अगर आप मेट्योर के बारे में रजिस्टर करेंगे, मेट्योर से रजिस्टर करेंगे तो आपको मेट्योर की ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आप Royal Enfield की वेबसाइट में डायरेक्ट जा सकते हैं। उसके अलावा आपको यहाँ पे आपकी मोटरसाइकिल की इन्फॉर्मेशन मिलती है, आपकी कौन सी मोटरसाइकिल है, आपकी सर्विस हिस्ट्री, सर्विस हिस्ट्री लोड होने में थोड़ा टाइम लेता है, तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि इसमें आपकी सर्विस हिस्ट्री कौन सी है। आप नियर बाय सर्विस स्टेशन भी चेक कर सकते हैं, आप सर्विस स्टेशन सर्च कर सकते हैं अपने लोकेशन के हिसाब से। तो ये इतने सारे सर्विस स्टेशन आपके नियर बाय अवेलेबल हैं, आप अपने चॉइस के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे आपको देख सकते हैं कि सारे सर्विस स्टेशन की डिटेल्स दी हुई है, आप अपने मनपसंद का near by service station select कर सकते हैं और अपनी बाइक को सर्विस के लिए दे सकते हैं। आप अपना शेड्यूलिंग भी कर सकते हैं, अगर आपको शेड्यूल करना है पर्टिकुलर। मेरा बाइक का ड्यू डेट है अभी अप्रैल 16, 2022। सो मैं अभी इसको शेड्यूल नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अभी मेरे पास टाइम है। अनशेड्यूल्ड और पेड सर्विसेज, जब आपकी वारंटी खत्म हो जाएगी तो आप अनशेड्यूल्ड सर्विसेज रजिस्टर करेंगे जो आपको पेड सर्विस होगी, और आप अपनी बाइक की हिस्ट्रीज चेक कर सकते हैं। ये तो हो गया सर्विस के बारे में। इसके अलावा आपको फीचर, Royal Enfield बहुत फेमस है अपने रोड साइड असिस्टेंस के लिए, तो आपको नई बाइक के साथ एक साल के लिए रोड असिस्टेंस फ्री मिलता है। उसके बाद आप इसे परचेज कर सकते हैं। तो अब अगर आपको कहीं पे रोड में प्रॉब्लम है और आपको असिस्टेंस चाहिए तो आप ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, are you on highway और नॉट. अगर आप सिटी के अंदर हैं तो आप नो करेंगे। नो करने के बाद आपको इश्यूज पूछा जाएगा कि एक्चुअल इशू क्या है। एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके सर्विस स्टेशन अवेलेबल है, इनकी रोड साइड असिस्टेंस भी अच्छी है, लेकिन मिनिमम 30 मिनट्स ये लेते हैं डेस्टिनेशन पे पहुंचने के लिए और सर्विस प्रोवाइड करने के लिए। तो कम से कम आपको 30 मिनट्स वेट करना होगा अगर आपका कोई भी इशू आ गया है, सिटी में हो या सिटी के बाहर हो। सिटी के बाहर थोड़ा और टाइम लग सकता है। मैंने कभी भी रोड असिस्टेंस हाईवे पर ट्राई नहीं किया है, सिटी में मैंने ट्राई किया था, फ्लैट हो गया था टायर, जिसके लिए मुझे अप्रॉक्सीमेटली 30 मिनट्स लगे थे। तो फ्लैट टायर में भी आपको ऑप्शंस मिलते हैं, डिफ्लेटेड टायर है, बर्स्ट हो गया है, कट लग गया है, या क्या ऑप्शन है। अगर इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम है तो इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम्स में क्या प्रॉब्लम है, एक्सीडेंट हुआ है तो क्या है, इंजन की क्या प्रॉब्लम है, स्टार्ट नहीं हो रहा है, नॉइस है, वाइब्रेशन है, मिसफायरिंग है, लो पिकअप है, फ्यूल का प्रॉब्लम है। हाँ, अगर आपकी गाड़ी का फ्यूल ख़त्म हो जाता है, आप कहीं स्टक हो जाते हैं, तो आप रोड साइड असिस्टेंस ले सकते हैं। आप नो फ्यूल सेलेक्ट करेंगे, नो फ्यूल सेलेक्ट करने के बाद उनकी कंपनी की तरफ से एक बंदा आपको आकर के फ्यूल प्रोवाइड करेगा, लेकिन वो लोग चार्ज करेंगे फ्यूल के लिए। इसके अलावा केबल्स हो गया, व्हील्स हो गया, ब्रेक्स हो गया, चेन हो गया, कीज़ हो गया। अगर आप let's say आपकी कीज़ गुम हो गई हैं तो वो भी आप इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। 30 मिनट्स में आपके पास आपके कीज़ लेके आ जाएगा और आपको कीज़ का चार्जेस पे करना पड़ेगा। अगर जाम हो गया है तो सर्विसेज के थ्रू वो लोग रिपेयर करके दे देंगे। तो इस तरह से आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं Royal Enfield road side assistance के बारे में।
जो मेजरली यूज़ होते हैं वो अगर आप लॉन्ग ड्राइव जा रहे हैं तो आपको गियर लीवर अनरिस्पॉन्सिव हो सकता है, अगर आप कंटिन्यू चलाते हैं आपको टायर डिफ्लेट हो सकता है या आपको कोई एक इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम आ सकती है। ये BS6 version है, इसके हेडलैम्प्स कंटिन्यू चलते रहते हैं, जैसे आप इंजन स्टार्ट करते हैं इसके हेडलाइट्स ऑन हो जाती हैं। तो हो सकता है आपको इन फ्यूचर कुछ हेडलैम्प्स का प्रॉब्लम देखना पड़े। अगर आप एक साल के अंदर कोई भी प्रॉब्लम फेस करते हैं हेडलैम्प्स के बारे में या इनमें से कोई भी रिलेटेड, आपको free of cost service provide करेगा Royal Enfield. ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, इसमें मेरा कोई पर्सनल बेनिफिट नहीं है। मुझे लगा मुझे मेरे व्यूअर्स को ये इन्फॉर्मेशन शेयर करनी चाहिए, इसलिए मैं आपको ऑप्शंस के साथ इसके डिटेल्स दे रहा हूँ। ठीक है, सर्विसेज अगर हम लोग कंफर्म करते हैं तो हमारी लोकेशन के हिसाब से वो GPS के थ्रू हमारी ट्रैक करेंगे लोकेशन, एग्जैक्टली लोकेशन पर आपको सर्विस प्रोवाइड की जाएगी। Let's say मैं दोबारा सेलेक्ट करता हूँ। If I go on residence and office, they have my address, जो नंबर उनके पास रजिस्टर्ड है उसके बेस पे उनको एड्रेस फैच हो जाएगा और वो लोग वहाँ पे एक एसोसिएट भेज देंगे। अगर मैं ऑन रोड बोलता हूँ और हाईवे करता हूँ तो मुझे हाईवे टूवर्ड सिटी कहाँ पर मैं एग्जैक्टली हूँ, मेरी डायरेक्शन के बारे में इंफॉर्मेशन देनी होगी ताकि वहाँ पे मुझे सर्विस मिल सके। उसके बाद अगर आप हाईवे पे नहीं हैं और सिटी के अंदर आप अगर कंफर्म करते हैं कि आपको असिस्टेंस चाहिए तो आप किसी भी रीज़न के लिए उनको कंफर्म कर सकते हैं और आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि आपकी रिक्वेस्ट रजिस्टर हो गई है, उस बेस पे आपको कॉल आ जाएगा। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन आपके लिए अवेलेबल हैं। और इसके अलावा सपोर्ट फंक्शन है, अगर आपको बाइक के साथ कुछ भी प्रॉब्लम होती है आप उसके DIY device information देख सकते हैं, ट्रिप नेविगेटर कैसे यूज़ करना है और बाकी के सारे इन्फॉर्मेशन आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा और भी कम्प्रहेंसिव इन्फॉर्मेशन हैं जो आप इसमें चेक कर सकते हैं, रोड साइड के बारे में, राइड इंश्योरेंस के बारे में, रोड साइड असिस्टेंस के बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और कॉन्टैक्ट अस इन्फॉर्मेशन है जिसमें ईमेल एड्रेस भी है, आप Royal Enfield के ईमेल एड्रेस पे अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा जो हमारे पास यहाँ पे इंफॉर्मेशन है वो है नेविगेट सिस्टम। ये नेविगेट सिस्टम आपका बेस्ट काम करता है अगर आपकी बाइक में नेविगेटर सिस्टम लगा हुआ है तो। अगर आपकी बाइक में नेविगेटर सिस्टम है तो आप इसको Bluetooth के थ्रू उससे कनेक्ट कर सकते हैं और जहाँ भी आप जाएंगे आपके मोबाइल GPS के थ्रू उसमें आपको टर्न बाय टर्न इंडिकेशंस मिलते रहेंगे और आप प्रॉपरली उस navigation को यूज़ कर सकते हैं। ये एग्जैक्टली गूगल मैप्स पे काम करता है तो इसलिए आपको एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो आपको गूगल मैप्स में मिलती है। आपको जस्ट अपने डेस्टिनेशन का एड्रेस डालना है, उसके बाद सिमिलर वे जैसा गूगल मैप्स यूज़ होता है वैसा ही आपकी ये GPS use होगा और आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाएगा। इसके अलावा और इसके कुछ ऐसे कॉन्फ़िगरेशन पार्ट है, जैसा आप अपनी फ्यूचर बाइक डिज़ाइन करना चाहते हैं खुद से तो आप न्यू कॉन्फ़िगरेशन ले सकते हैं। आप अपने सिटी को सेलेक्ट कीजिए, सिटी सेलेक्ट करने के बाद आपको डिटेल्स मिल जाएंगी, आप उसमें क्या चेंजेस देखना चाहते हैं, आप कौन सा मॉडल लेना चाहते हैं, क्या क्या आपकी इन्फॉर्मेशन है, वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे अवेलेबल है। हर मॉडल के बारे में इंफॉर्मेशन आपको रहेगी, बुलेट से लेकर के हिमालयन और Royal Enfield क्लासिक से लेकर के मिट्योर, इंटरसेप्टर, सुपरनोवा, हर बाइक की, हर Royal Enfield बाइक की आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलेगी। और बेस्ट पार्ट ये है कि स्क्रैम 411 को भी इन्होंने अब ऐड कर दिया है, तो आप इस बाइक्स के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन अगर चाहते हैं तो आप Royal Enfield की app में डायरेक्ट इस इंफॉर्मेशन को कैप्चर कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से बाइक को डिज़ाइन कर सकते हैं और उस बेस पे आप शोरूम से पिक कर सकते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है आपको इस Royal Enfield मोटरसाइकिल app के बारे में। सबसे बेस्ट पार्ट मुझे यही लगता है इसका सर्विस और रोड साइड असिस्टेंस। आप कहीं पे भी जा करके इसका रोड सर्विस ले सकते हैं। आपको बहुत सारे फीचर्स अवेलेबल हैं, रोड साइड असिस्टेंस है, सर्विस हिस्ट्री आप चेक कर सकते हैं कि आपने लास्ट सर्विस कब कराई थी और नेक्स्ट आपकी सर्विस ड्यू कब है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन है available Royal Enfield motorcycle app में, जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर इस बारे में आपको और फर्दर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मैसेज छोड़ दीजिए, हम जल्दी से जल्दी आपकी इन्फॉर्मेशन के रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। अभी के लिए इतना ही। Thank you so much.